Hello everyone, welcome again in learn with dhritiman. बच्चों आज हम करने जा रहे हैं Class-8 का चैप्टर नंबर 6 और चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। आर्थिक क्रियाएं किसे कहा जाता है? आर्थिक क्रियाएं किसे कहा जाता है? तो किसे कहा जाता है आर्थिक क्रियाएं? वे क्रियाकलाप जिसमें व्यक्ति स्वयं व परिवार के भरण पोषण और धन प्राप्ति हेतु करता है, यानी वे क्रियाएं जिसमें व्यक्ति स्वयं के परिवार के भरण पोषण और धन प्राप्ति यानी अपनी आजीविका चलाने हेतु जो कार्य करता है वो कैसी क्रियाएं कहलाती हैं? आर्थिक क्रियाएं कहलाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आखेट करना, भोजन संग्रहण करना, पशुपालन करना, मछली पकड़ना, कृषि करना, खनन आदि को किस प्रकार की आर्थिक क्रियाएं कहा जाता है? आखेट, भोजन संग्रहण, पशुपालन, मछली पकड़ना, कृषि, खनन आदि को किस प्रकार की आर्थिक क्रियाएं कहा जाता है? तो ये किस प्रकार की क्रियाएं हैं? ये सभी प्राथमिक आर्थिक क्रियाएं हैं। ये सभी कैसी क्रियाएं हैं? प्राथमिक आर्थिक क्रियाएं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उद्योगों को किस प्रकार की आर्थिक क्रिया माना जाता है? उद्योग को किस प्रकार की आर्थिक क्रिया माना जाता है? तो उद्योग कैसी प्रकार की आर्थिक क्रियाएं हैं? ये सभी द्वितीयक आर्थिक क्रियाएं हैं। ये सभी कैसी क्रियाएं हैं? द्वितीयक आर्थिक क्रियाएं कहलाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, व्यापार, पर्यटन व संचार को किस प्रकार की आर्थिक क्रिया माना जाता है? व्यापार, पर्यटन व संचार को किस प्रकार की आर्थिक क्रिया माना जाता है? तो ये कैसी क्रियाएं हैं? ये सभी आपकी तृतीयक आर्थिक क्रियाएं हैं। ठीक है, ये सभी कैसी क्रियाएं हैं? तृतीयक आर्थिक क्रियाएं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उद्योग अथवा विनिर्माण किसे कहा जाता है? उद्योग अथवा विनिर्माण किसे कहा जाता है? तो किसे कहा जाता है? कच्चे माल द्वारा उपयोगी वस्तु निर्माण का कारक इकाई, यानी हम अगर किसी जगह पर कच्चे माल द्वारा किसी उपयोगी वस्तु का निर्माण करते हैं, ऐसी कोई इकाई, ऐसा कोई कारखाना, ऐसी कोई जगह है, वो क्या कहलाती है? वो उद्योग अथवा विनिर्माण इकाई कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विद्यालय स्तर पर व्यावसायिक शिक्षा का पाठ्यक्रम लागू किस योजना के तहत किया गया है? विद्यालय स्तर पर व्यावसायिक शिक्षा का पाठ्यक्रम लागू किस योजना के तहत किया गया है? तो देखिए, हमारे देश में बेरोजगारी बहुत ज़्यादा है और इस बेरोजगारी को कम करने के लिए क्या किया गया है? पाठ्यक्रम लगाए गए हैं विद्यालय स्तर पर, ताकि व्यक्तियों को टेक्निकली साक्षर किया जा सके, उनको स्वरोजगार के लिए प्रेरित किया जा सके। तो ये जो कार्य किया गया है ये कौशल विकास योजना के तहत किया गया है। किसके तहत किया गया है? कौशल विकास योजना के तहत किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सरकार द्वारा स्वरोजगार को बढ़ावा देने हेतु कौन-कौन से कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं? सरकार द्वारा स्वरोजगार को बढ़ावा देने हेतु कौन-कौन से कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं? तो कौन-कौन से कार्यक्रम हैं? उद्यमिता विकास कार्यक्रम, जिसे ईडीपी भी कहा जाता है, उद्यमिता कौशल विकास कार्यक्रम ईएसडीपी, व्यावसायिक कौशल विकास कार्यक्रम बीएसडीपी और औद्योगिक प्रेरक अभियान यानी आईएमसी और व्यापारिक और शैक्षणिक प्रशिक्षण, ये तो हमने देखा था कौशल विकास योजना के तहत ही दिया जा रहा है। तो ये सभी कैसे हैं? ये सभी वो कार्यक्रम हैं जो सरकार द्वारा स्वरोजगार को बढ़ावा देने के लिए किए जा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उद्योगों का वर्गीकरण सामान्यतः किन आधार पर किया जाता है? उद्योगों का वर्गीकरण सामान्यतः किन आधार पर किया जाता है? तो किन आधार पर किया जाता है? आकार के आधार पर, स्वामित्व के आधार पर और कच्चे माल के आधार पर। आकार के आधार पर जैसे कुटीर उद्योग हो गए, लघु उद्योग हो गए, बृहत उद्योग हो गए। स्वामित्व के आधार पर आपके निजी उद्योग हो जाते हैं, मतलब उसका स्वामित्व किसके ऊपर, किसके पास है? सरकार के पास है, निजी के पास है, या दोनों के पास है, या फिर किसी अन्य के पास है। ठीक है, इसी तरह कच्चे माल किस प्रकार के कच्चे के माल के ऊपर आधारित है, तो वो हम कच्चे माल के ऊपर आधारित वर्गीकरण करते हैं, स्वामित्व के आधार पर वर्गीकरण करते हैं और आकार के आधार पर इनका वर्गीकरण किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उद्योगों का वर्गीकरण आकार के आधार पर कौन-कौन से भागों में किया जाता है? उद्योगों का वर्गीकरण आकार के आधार पर कौन-कौन से भागों में किया जाता है? तो कौन-कौन से भागों में किया जाता है? कुटीर उद्योग, लघु उद्योग और बृहत उद्योग। कुटीर यानी क्या होता है? कुटीर यानी घर, यानी कुटीर यानी पहले जमाने में क्या होता था, कुटिया हुआ करती थी, छोटे-छोटे घर हुआ करते थे। तो कुटीर का अर्थ क्या है? कुटीर का अर्थ है कुटिया, यानी छोटा सा घर, यानी घरेलू उद्योग जो होते हैं उनको ही कुटीर उद्योग कहते हैं। और लघु उद्योग और बृहत उद्योग, इस प्रकार से उद्योगों का आकार के आधार पर तीन प्रकार से वर्गीकरण किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कुटीर अथवा घरेलू उद्योग किसे कहा जाता है? देखिए अभी मैंने इसको डिस्क्राइब किया था, कुटीर यानी घरेलू, है ना, कुटीर, कुटीर यानी कुटिया। नेक्स्ट इसको देखें, छोटे पैमाने पर परिवार के सदस्यों की सहायता से अपने घर पर चलाए जाते हैं। ऐसे उद्योग जो छोटे पैमाने पर किए जाते हैं और परिवार के सदस्यों की सहायता से ही अपने घर पर ही चलाए जाते हैं, ऐसे उद्योग क्या कहलाते हैं? कुटीर अथवा घरेलू उद्योग कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लघु उद्योग किसे कहा जाता है? लघु उद्योग किसे कहा जाता है? लघु उद्योग क्या होते हैं? छोटे स्तर पर होते हैं जिसमें 10 से 100 श्रमिक कार्य करते हैं, छोटे कारखानों में चलते हैं और मशीनें भी ज्यादा बड़ी नहीं होती है, छोटी-छोटी होती हैं। तो ऐसे उद्योग क्या कहलाते हैं? लघु उद्योग कहलाते हैं। और जब इनका एग्जाम्पल देखें तो वो क्या है? माचिस उद्योग हो गया आपका, ईंट उद्योग, रंग छपाई के उद्योग, ये सभी कैसे हैं? ये लघु उद्योग के उदाहरण हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वृहत उद्योग किसे कहा जाता है? तो वृहत उद्योग किसे कहा जाता है? वृहत उद्योग वो हैं जो बड़े स्तर पर किए जाएं, ऐसे उद्योग जिनमें अधिक पूंजी का निवेश किया जाए, उच्च स्तरीय प्रौद्योगिकी यानी बड़ी बड़ी मशीनें और बड़ी बड़ी टेक्निक्स का यूज किया जाए, बहुत मात्रा में वहाँ श्रमिक का उपयोग होता हो, तो ऐसे उद्योग कैसे कहलाते हैं? वृहत उद्योग कहलाते हैं। और उनके उदाहरण जब देखें तो सूती वस्त्र उद्योग, सीमेंट उद्योग, लोहा इस्पात उद्योग, ऑटोमोबाइल्स के उद्योग, ये सभी कैसे हैं? ये वृहत उद्योग के उदाहरण हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, स्वामित्व के आधार पर उद्योगों को कितने भागों में वर्गीकृत किया गया है? स्वामित्व के आधार पर उद्योगों को कितने भागों में वर्गीकृत किया गया है? तो कितने भागों में वर्गीकृत किया गया है? इनको चार भागों में वर्गीकृत किया गया है, निजी क्षेत्र उद्योग, सार्वजनिक क्षेत्र उद्योग, संयुक्त क्षेत्र उद्योग और सहकारी क्षेत्र उद्योग। कौन कौन से? निजी क्षेत्र उद्योग, सार्वजनिक क्षेत्र उद्योग, संयुक्त क्षेत्र उद्योग और सहकारी क्षेत्र उद्योग। स्वामित्व के आधार पर चार प्रकार से उद्योग को वर्गीकृत किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निजी क्षेत्र के उद्योग किसे कहा जाता है? निजी क्षेत्र के उद्योग किसे कहा जाता है? तो निजी से ही आप समझ में आ रहे हैं, हमने क्या कहा था, हम इसको स्वामित्व के आधार पर देखते हैं, संचालन के आधार पर देखते हैं। तो निजी क्षेत्र उद्योग क्या है? किसी निजी व्यक्ति के द्वारा, है ना, एक या एक से अधिक व्यक्तियों के समूह द्वारा संचालित स्वामित्व वाला उद्योग, है ना। या फिर ये कहें कि गैर सरकारी उद्योग, एक या एक से अधिक व्यक्तियों के समूह द्वारा संचालित स्वामित्व वाले जो उद्योग होते हैं उनके संचालन भी उन्हीं के द्वारा किया जाता है और स्वामित्व भी उन्हीं के द्वारा किया जाता है। ऐसे उद्योग क्या से कहलाते हैं? उनको निजी क्षेत्र के उद्योग कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सार्वजनिक क्षेत्र के उद्योग यानी पब्लिक सेक्टर जो हैं उनको ऐसे उद्योग कौन से होते हैं, उनका स्वामित्व संचालन किसके अधिकार क्षेत्र में आता है? तो किसके अधिकार क्षेत्र में आता है? सरकार के क्षेत्र में आता है, सरकार के अधिकृत क्षेत्र में आता है। सार्वजनिक क्षेत्र के उद्योगों का स्वामित्व व संचालन सरकार के अधिकृत होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, संयुक्त क्षेत्र के उद्योगों का स्वामित्व व संचालन किसके द्वारा किया जाता है? संयुक्त क्षेत्र के उद्योगों का स्वामित्व व संचालन किसके द्वारा किया जाता है? तो ये देखिए, इसमें गवर्नमेंट और नॉन गवर्नमेंट यानी गैर सरकारी और सरकारी दोनों ही प्रकार के व्यक्तियों का समूह होता है और इसलिए संयुक्त क्षेत्र के उद्योग इनको कहा जाता है। तो राज्यों और व्यक्तियों के समूहों द्वारा, जैसे मारुति उद्योग लिमिटेड इसका एक अच्छा उदाहरण है। तो ये कैसा उद्योग है? ये संयुक्त क्षेत्र के उद्योग हैं जहाँ राज्यों और व्यक्तियों के समूहों द्वारा इसका संचालन और स्वामित्व किया जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सहकारी क्षेत्र के उद्योगों का स्वामित्व संचालन किसके द्वारा किया जाता है? सहकारी क्षेत्र के उद्योगों का स्वामित्व संचालन किसके द्वारा किया जाता है? तो सहकारी क्षेत्र वो होते हैं जहाँ पे मान लीजिए कुछ ग्रुप बन गया, हमें कोई काम करना है, पांच व्यक्ति एक काम को जानते हैं, तो पांचों ने एक ग्रुप बनाया और उन्होंने ही धीरे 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 ऐसे ही लोगों को जोड़ा और बड़ा ऐसे बहुत सारे लोग जुड़ गए, उन्हीं के द्वारा स्वामित्व किया जा रहा है, उन्हीं के द्वारा संचालन किया जा रहा है, तो ऐसे उद्योग सहकारी क्षेत्र के उद्योग कहलाते हैं। जैसे सामान्यतः कच्चे माल उत्पादकों या पूर्तिकारों, कामगारों अथवा दोनों द्वारा, जैसे Anand milk dairy union limited हो गया, सरस डेयरी हो गया, इसमें क्या होता है, जो लोग कच्चा माल प्रोवाइड कराते हैं, जो लोग उसमें काम करते हैं, उन्हीं के द्वारा उसको संचालित भी किया जाता है और उन्हीं के पास उसका स्वामित्व भी होता है। तो ऐसे क्षेत्र क्या, क्या ऐसे उद्योग कैसे कहलाते हैं? सहकारी क्षेत्र के उद्योग कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कच्चे माल के आधार पर उद्योगों को कौन-कौन से भागों में वर्गीकृत किया गया है? कच्चे माल के आधार पर उद्योगों को कौन-कौन से भागों में वर्गीकृत किया गया है? तो देखिए, कृषि आधारित उद्योग, समुद्र आधारित उद्योग, खनिज आधारित उद्योग और वन आधारित उद्योग। ये कौन-कौन से उद्योग हैं कच्चे माल के ऊपर आधारित? कृषि आधारित, समुद्र आधारित, खनिज आधारित और वन आधारित उद्योग। ये सभी उद्योग कैसे हैं? ये कच्चे माल के ऊपर आधारित उद्योगों का वर्गीकरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कच्चे माल पर आधारित खाद्य संसाधन, शक्कर, वनस्पति तेल, सूती वस्त्र, डेयरी उत्पाद व चमड़ा उद्योग किस प्रकार के उदाहरण हैं? अगर हम उद्योगों को कच्चे माल पर आधारित उसमें वर्गीकरण में देखें तो जो एक खाद्य संसाधन है, शक्कर, वनस्पति तेल, सूती वस्त्र, डेयरी उत्पाद व चमड़ा उद्योग जैसे उद्योग हैं, ये किस प्रकार के उद्योग हैं? ये कैसे हैं? ये कृषि आधारित उद्योग हैं सभी। कच्चे माल पर कौन सी, ये सभी किसके ऊपर आधारित हैं? ये कृषि के ऊपर आधारित हैं। ठीक है, इस बात का अब याद रखिएगा। और ये क्वेश्चन पूछा भी गया कि चमड़ा उद्योग किस किस प्रकार के कच्चे माल पर आधारित उद्योग है, तो ये देखिए ये कृषि आधारित उद्योग है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्योंकि आपको पता है कृषि के अंदर क्या आता है, कृषि के अंदर पशुपालन भी इन्वॉल्व होता है। कृषि के अंदर केवल फसल उगाना ही नहीं होता है, कृषि के अंदर पशुपालन भी होता है। और चमड़ा कहाँ से मिलता है? सामान्यतः पशुओं के द्वारा मिलता है, तो इस वजह से ये कृषि आधारित उद्योग है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कच्चे माल पर आधारित मत्स्य तेल, खनिज प्रसंस्करण उद्योग किस प्रकार के उद्योग हैं? कच्चे माल पर आधारित मत्स्य तेल, खनिज प्रसंस्करण उद्योग किस प्रकार के उद्योग हैं? तो देखिए आप इसी से समझेंगे, मत्स्य यानी क्या होता है? मछली का तेल। तो मछली कहाँ पाई जाती है? पानी में, तो यानी समुद्र आधारित उद्योग ये कहलाते हैं। कैसे कहलाते हैं? ये कैसे उद्योग हैं? समुद्र आधारित उद्योग हैं, समुद्र आधारित उद्योग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आधारभूत उद्योग किसे कहा जाता है? आधारभूत उद्योग किसे कहा जाता है? तो देखिए किसे कहा जाता है? खनिज आधारित उद्योगों को। क्यों कहा जाता है? देखिए खनिज, जैसे कि आप लोहा निकालते हैं खनिज के तौर पे, तो लोहे से आप बनाएंगे। अगर आप लोहा ही नहीं बनाएंगे तो बड़ी-बड़ी मशीनरी नहीं बनेगी जिसमें दूसरे उद्योग डिपेंडेंट हैं। तो ऐसी कंडीशन पे क्या होगा, ये ऐसा एक उद्योग है जिस पर अन्य बहुत सारे उद्योग आधारित होते हैं, तो ये इस वजह से आधारभूत उद्योग कहलाता है। तो खनिज आधारित उद्योग कैसे होते हैं? आधारभूत उद्योग कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वन आधारित उद्योगों के उदाहरण हैं। वन आधारित उद्योगों के उदाहरण हैं। तो वन आधारित उद्योगों कौन कौन से उदाहरण है? बांस का सामान हुआ, फर्नीचर हुआ, झाड़ू बनाना, बीड़ी का उद्योग, माचिस उद्योग, लुगदी व कागज का उद्योग, औषधि का उद्योग, कत्था और गोंद आदि जो प्राप्ति होती है, इन सबसे कंसर्निंग जो उद्योग है वो सब कैसे हैं? वन आधारित उद्योग हैं। तो चलिए इसी के साथ पार्ट सेकंड पे हम इसको कंप्लीट करेंगे, क्योंकि अभी बहुत सारे क्वेश्चन हमारे बाकी हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जल्द ही, और अब हम रहेंगे रेगुलर, तो आप रहिए, आप भी रहिए रेगुलर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।